नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अंजलि और आप देख रहे हैं ग्रामीण चहल पहल। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख खबर से।
कभी आतंकवादियों व नक्सलियों की मांद में घुसकर उन्हें धूल चटाने वाला जैप सात का जवान रामचंद्र झंगू आज खुद जिंदगी से जंग लड़ रहा है। रामचंद्र करीब एक वर्ष से लेम्फोमा कैंसर नामक बीमारी से पीड़ित है। इसका उपचार कराने में अब तक परिजनों ने जगह जमीन बेचकर करीब 10 लाख रुपए खर्च कर डाले हैं। बावजूद रामचंद्र की तबीयत में कोई सुधार नहीं हुआ है। ऐसे में पाई पाई का मोहताज हो चुके परिजनों को अब किसी मशीहा का इंतजार रह गया है। बताते चलें कि रामचंद्र सिमरिया प्रखंड के केंदू गांव का निवासी है, जो जैप सात के आतंकवादी निरोधक दस्ता धुर्वा रांची में आरक्षी चौसठ के रूप में पदस्थापित है। रामचंद्र की पत्नी नमिता रोते हुए बताती है कि पति का इलाज कराने के लिए भैरौल लेकर गए थे। वहां के चिकित्सकों ने करीब 20 लाख रुपए का एस्टीमेट बनाकर दिया है, जिसे वहन करने में हम लोग सक्षम नहीं हैं। ऐसे में रुपए के अभाव में उनका उपचार छुड़ाकर वापस घर लाने के अलावा दूसरा कोई रास्ता हम सब के पास नहीं है। रामचंद्र की पत्नी नमिता ने बताया कि चतरा सांसद सुनील सिंह एवं पुलिस अधीक्षक एटीएस रांची धुर्वा को आवेदन लिखकर अपने पति के उपचार की गुहार लगाई है। उसने बताया कि घर का एकमात्र कमाऊ सदस्य के बीमार हो जाने के कारण घर की माली हालत बहुत ही खराब हो गई है। दो बच्चे हैं जिनकी पढ़ाई पैसे के अभाव में छूट गई है। उन्होंने बताया कि अभी तक उन्हें किसी भी तरह का सरकारी सुविधा का लाभ नहीं मिल पाया है। चतरा से अमित कुमार सिंह की रिपोर्ट।
एक साल से परेशानी है और इतना इलाज करवा रहे हैं, इतना पैसा ख़त्म हो गया, हम लोग का सारा पैसा ख़त्म हो गया है। अब हम लोग पैसा के चलते हुए वेलोर से यहाँ घूम गए हैं। अब पैसा नहीं रहने के कारण यहाँ पेशेंट लेके घर आ गए हैं। कैंसर बोले हैं हस्बैंड का कैंसर हो गया है, तो क्या करें हम लोग का समझ में नहीं आ रहा है, पैसा नहीं रहने के कारण।
मेरा तो एक साल से लिम्फोमा कैंसर बीमारी हो गया है, जो कि जिसका इलाज सीएमसी भेलोर हेमटोलॉजी विभाग से दिखा रहे हैं। और तकरीबन वहाँ साल भर से मैं भेलोर में था और फिलहाल जितना पैसा था नगद कैश घर का जमा पूंजी सब गार्जियन लोग पूरा लगा दिए। और मेरा पास पैसा एक भी रुपया खाने तक का भी नहीं बचा, लॉज का देने के भी नहीं बचा है। मैं तो जैप सेवन के जवान हूँ, फिलहाल एटीएस धुर्वा रांची में स्थापित हूँ। विभाग द्वारा अभी तो कुछ नहीं मिला है, कि चिट्ठी बना दी है मगर अभी तक कुछ नहीं मिला है। यही हम मांग करते हैं कि मेरा इलाज में जो खर्च आ रहा है उसको कुछ किया जाए। हम और ज़्यादा मांग का करें।
जैप सात में रामचंद्र गंझू आतंकवादी निरोधक दस्ता में काम करते थे। एक साल से लगभग इनको लिम्फोमा कैंसर हो गया है। विभाग के द्वारा किसी तरह का कोई सहयोग नहीं मिला है। इनके परिवार के लोग वेलोर भी ले गए, सीएमसी वेलोर ले गए, जहां पर नौ से दस लाख रुपया घर का जमा पूंजी, बकरी, छगरी, गाय सब बेच दिए और इलाज करवाए। उसके बाद जब इनके पास पैसा नहीं रहा तो ये थक हार करके आज घर चले आए हैं। हम तमाम समाज सेवियों से आग्रह करते हैं कि आप लोग बढ़ चढ़ करके इनके परिवार को, इन रामचंद्र गंझू को बचाने की आप कृपा करें। देखिए, इनके बीच में इनकी पत्नी है, छोटे छोटे बच्चे हैं जो अनाथ हो जाएंगे। अगर आप थोड़ा थोड़ा सा भी मदद कर दीजिएगा तो इनका जिंदगी बच सकता है।
खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए ग्रामीण चहल पहल।